नमस्कार दोस्तों स्वादनोख हम आप सभी का स्वागत है क्या बच्चे बड़े सबीके मुँं में पानी आ जाता है और क्येक तो कोई भी घर में फंक्शन हो जरूर आता है तो चली आज मैं घर में ही बनाना बताती हूं इस क्येक का नाम है नटीके सबसे पहले मैं ले रहे हूँ मेरी गॉल्ड बिस्किट 16 पीस इसको रफली तोड़ कर मिक्सी में पीस कर पाउडर बनाएंगे देखे पाउडर बना लिया है अब एक बोल में 200 ml मिल्क मेड दो चमच बटर आदा चमच चोकलेट एसेंस आदा चमच चोकलेट कलर आदा चमच बेकिंग पाउडर और वन फोर चमच बेकिंग सोडा डालकर अच्छे से मिक्स करेंगे मिक्स करने के बाद इसमें डालेंगे बिस्किट का पाउडर और दुबारा मिक्स करेंगे दोस्तों ये नटी केक है इसलिए इसमें आदा कप मिक्स ड्राइ फ्रूट का चूरा डालकर मिक्स करेंगे अब जरूत के इननों साथ इसमें दूर डालकर बेटर तयार करेंगे देखे बेटर तयार है अब केक ट्रे को मैंने गी से ग्रिस कर लिया है अब मेदा से डस्टिंग करेंगे और एक्स्ट्रा मेदा को हटा देंगे अब बेटर को केक ट्रे में पोर करेंगे अब करते हैं इसे बेक मैं आपको कड़ाई में बेक करके दिखा रही हूँ आप चाओ तो OTG में भी कर सकते हो मैंने कड़ाई में नमक डाल कर पहले से ही प्री हिट कर रखा है अब केक ट्रे को रख कर ढकन लगा कर 5 मिनट फूल गेस पे और 25 से 30 मिनट तक स्लो गेस पे बेक करेंगे लगबग 35 मिनट हो चुक है अब मैं आपको केक चेक करके बताती हूँ देखे चक्कू एकदम क्लीन आ रहा है आप गेस को करते हैं बन और इसे होने देते हैं थोड़ा ठंडा केक ठंडा हो चुक है अब चक्कू की मदद से साइड से फ्री करके इसे डी मॉल्ड करते हैं देखे केक कितना सुंदर लग रहा है आप चाओ तो इसके उपर पाउडर सुगर से डश्ट कर सकते हो लेकिन मैं इससे नहीं करूंगी क्योंकि इसकी डिजाइन ही इतनी सुंदर लग रही है नटी केक खाने को तयार है तो आप भी बनाईए और अपना अनवो मेरे साथ सेर करिए अगर आपको मेरी एरेसिपी पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक करें और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकोन को प्रेस करें